नमस्कार साथियों, नमस्कार बच्चों, नमस्कार युवा पीढ़ी, आप सभी का स्वागत है। और आज हम आप लोगों से शेयर करेंगे वो नुस्खे, वो टेक्निक्स, वो विधियाँ जिनसे हम अपने पहले ही प्रयास में, फर्स्ट अटेम्प्ट में यूजीसी या CSIR NET के एग्ज़ाम को क्रैक करेंगे पहले ही अटेम्प्ट में, एकदम ताबड़तोड़ तरीके से। तो इन विधियों को ध्यान से देखें, आप पहली बार दें एग्ज़ाम या दूसरी बार दें, लेकिन ये विधियाँ, ये जो टेक्निक्स है, ये अगर आप अमल में लाएंगे, अपने जीवन में उतारेंगे, तो आपको निश्चित रूप से सफलता 101% मिलेगी। मैं अपना खुद का एग्ज़ाम्पल दूं तो मैंने मास्टर डिग्री में एडमिशन जुलाई 2013 में लिया और दिसंबर 2013 के UGC NET में JRF को फर्स्ट अटेम्प्ट में मास्टर डिग्री के फर्स्ट सेमेस्टर में क्रैक करके एक, एक मुकाम हासिल किया। और ये कोई नई बात नहीं है, आप सभी भी इस मुकाम को हासिल कर सकते हैं, चाहे आपका सब्जेक्ट कोई भी हो, किसी भी विषय से हो आप इन सरल तकनीकों का प्रयोग करके आप अपने जीवन में सफलता ला सकते हैं नेट के एग्ज़ाम में। नेट कोई भी हो सकता है, चाहे वो यूजीसी वाला हो, CSIR वाला हो। ये इस वीडियो का मुख्य उद्देश्य यही रहेगा कि how to crack UGC और CSIR NET exam with first attempt. इस, इन सभी विष-, विषयों पर बारीकी से बात होगी। वीडियो को अंत तक देखें, अंत में आपको इतनी सटीक जानकारी मिलेगी जिसे आप, आप बहुत मिस ना करें, अंत तक वीडियो को देखें। और ये वीडियो आपके जीवन के लिए बहुत ही उपयोगी वीडियो है। इसे देखकर आप इन सरल तकनीकों का प्रयोग करके आप जीवन में सफलताओं प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात, सबसे पहली बात, कोई भी अभ्यर्थी किसी भी विषय का हो, चाहे वो हिस्ट्री का हो, पॉलिटिकल साइंस का हो, फिलोसफी का हो, सोशोलॉजी का हो, ज्योग्राफी का हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, साइंस का हो, सोशल साइंसेस का हो, कंप्यूटर साइंसेस का हो, कॉमर्स का हो, मैनेजमेंट का हो, तमाम अभ्यर्थी के लिए जो फर्स्ट पेपर होता है, चाहे वो CSIR का हो या फिर यूजीसी का, वो कॉमन होता है। उसके अंतर्गत टीचिंग एप्टीट्यूड होता है, रीजनिंग होती है, स्मॉल जीके होती है, स्मॉल कंप्यूटर अवेलेबिलिटी होती है, थोड़ी सी इंग्लिश का पोर्शन होता है। उसकी प्रिपरेशन के लिए आपको सबसे पहले उसकी प्रिपरेशन के लिए आपको सबसे पहले लास्ट ट्वेंटी ईयर्स के question paper solved, solved question paper, इस बात को ज़रा ध्यान से देखें, उस विषय के फर्स्ट पेपर के, चाहे वो CSIR NET हो या UGC NET हो, उस विषय के सोल्ड क्वेश्चन पेपर की बुक आपने खरीदनी है या इंटरनेट से सोल्ड क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने हैं और उनको प्रैक्टिस करनी है। आपको जैसे आपने 20 साल तक के क्वेश्चन पेपर निकाल लिए हैं, रोज़ एक का प्रैक्टिस आपने डेली करनी है। इसका क्या मुख्य बेनिफिट होगा इसे ध्यान से देखें कि जब हम फर्स्ट पेपर के जो जितने भी सटीक क्वेश्चंस हैं उनको जब हम पढ़ते हैं तो हमें आकलन हो जाता है, हमें एनालाइज हो जाता है कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं या पूछे जाएंगे, एक हमें एनालिसिस हो जाता है। और मैक्सिमम टाइम में ये होता है कि मोस्ट ऑफ टाइम ट्वेंटी से थर्टी परसेंट जो क्वेश्चन है वो रिपीटिंग मोड में आ जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए जितने भी सोल्ड क्वेश्चन पेपर हैं पिछले सालों के, उनको आप बारीकी से पढ़ें, बारीकी से ध्यान से पढ़ें और जो सोल्व करते वक्त जो क्वेश्चन जो क्वेश्चन आपसे सोल्व नहीं हो रहे उनके लिए एक अलग से रजिस्टर लगाएं और उसमें उस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन का आंसर सामने लिखें और एक रजिस्टर को मेंटेन करें फर्स्ट पेपर के लिए, चाहे वो CSIR NET का हो या UGC NET का हो, किसी भी विषय का हो। दूसरी बात, दूसरी जो अहम बात है वो आपके विषय, आपके विषय में दो तरह के पेपर होते हैं यूजीसी में और एक तरह का पेपर होता है CSIR में। तो यूजीसी में दो तरह के पेपर होते हैं, वो ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं, आप सभी को पता है, एक में पचास क्वेश्चन होते हैं, एक में सेवेंटी फाइव क्वेश्चन होते हैं। तो उनके लिए भी आपको सेम तकनीक का प्रयोग करना है। आपको पुराने बीस, दस से बीस ईयर के क्वेश्चन पेपर किसी भी भाषा में आप ले सकते हैं, हिंदी या इंग्लिश, ठीक है। मैंने अपनी बताऊं, मैंने हिंदी माध्यम से ज्योग्राफी में JRF qualify किया था फर्स्ट अटैम्प्ट में, जब मैं मास्टर डिग्री के फर्स्ट सेमेस्टर में था। तो ये मुकाम आप भी हासिल कर सकते हैं, कोई नामुमकिन चीज़ नहीं है। इन सरल सी तकनीकें जो मैंने बताई हैं, इन पे आप सटीकी से, ध्यान से, इत्मीनान से इन पे काम करें, आप रिज़ल्ट देखेंगे। अब जो मुख्य बात है जो वो आपको बतानी है, आपने अब जो आपने बुक्स ले ली, टेन इयर्स ले लिए, सोल्ड पेपर ले लिए टेन से ट्वेंटी ईयर्स के, अब उनको पढ़ने की टेक्निक्स क्या रहेगी। सबसे पहले तो आप अपने लेवल पे उनको सोल्व करने का प्रयास करें। सपोज करो आपने एक सेकंड और एक थर्ड का पचास और पिचहत्तर, एक सौ पच्चीस क्वेश्चंस का और पचास फर्स्ट वाले लिए आपने, आपने सोल्व किए, सोल्व किए तो जो सोल्व हो गए उनको टिक करते रहो, जो सोल्व नहीं हुए उनको क्वेश्चन मार्क लगाओ और उनके क्वेश्चन लिख के आंसर दे के सामने आंसर को आप अपने एक रजिस्टर को मेंटेन करें। उस रजिस्टर में उस क्वेश्चन को लिखें, उस क्वेश्चन के सामने उसके सही उत्तर को लिखें। और फिर इससे क्या होगा, इससे जो आपको क्वेश्चन नहीं आ रहे ठीक है, उनकी अंडरस्टैंडिंग आपको बढ़ेगी, उनकी समझ बढ़ेगी और जब आप रजिस्टर में लिखेंगे तो आपको कभी भूला नहीं जाएगा। दूसरी मुख्य बात, मोस्ट ऑफ द टाइम जैसे फर्स्ट पेपर की तरह इसमें भी रिपीट होता है, टेन से ट्वेंटी परसेंट जो क्वेश्चंस हैं वो पिछले सालों के रिपीट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो नुस्खे हैं, ये जो सरल टेक्निक्स हैं, इनका उपयोग आप अपने जीवन में करें, ठीक है, तो आप निश्चित ही एक सौ एक प्रतिशत, एक सौ एक प्रतिशत आप सफलता की चरम पर पहुंचेंगे। और एक जो मुख्य बिंदु जो मैं आप लोगों को अंकित करना चाहता हूं वो ये कि जब आप पूरा पैटर्न पढ़ लेते हैं, जब पूरी क्वेश्चंस को पढ़ते हैं, तो फिर आपको आइडिया, आइडिया हो जाता है कि किस तरह के क्वेश्चन पढ़े जा, बोले जाते हैं। तो फिर आप उन तमाम, उन तमाम क्वेश्चनों को पढ़ के आपको अंदाज़ा होता था, हो जाता है कि किस तरह के क्वेश्चनों को पूछा जाता है। उस तरह के क्वेश्चन आप फिर आपके माइंड में टिल्ट होता है कि आपको किस तरह की पुस्तक पढ़नी है जिसमें इस तरह की लैंग्वेज हो और इस तरह की चीज़ों पे फोकस हो। तो जो टेन इयर्स है वो ज़्यादा ज़रूरी है, उसको आप रिपीट मोड में पढ़ेंगे तो आपको आइडियाज़ हो जाएगा किस तरह की बुक आपको पढ़नी है, कौन से टॉपिक पे आपको स्ट्रेस करनी है और टॉपिक को किस तरह से पढ़ना है। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे तो उनको किस तरह से आपको बुक को पढ़ना है। ये तमाम टेक्निक्स को आप गौर से फरमाएं और ध्यान दे के पढ़ें और आप सफलता की कदम चूमें, सफलता आपके कदम चूमें। और यही इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपको नमस्कार और अभिनंदन। और मेरी आशा है कि आप सभी एक सौ एक प्रतिशत सफल होएंगे। और धन्यवाद।